असलाम वालेकूम एंड वेलकम टू यू ओ लर्निंग चैनल आज की वीडियो में हम लोग एक टिटोरियल देखेंगे जिसमें आपको बताया जाएगा के आपने अपने पावर कॉइंट पे लेंग्विज को चेंज कैसे करना है यहाँ पे लेंग्विज चेंज करने से मुराद जो डिस्प्ले लेंग्विज होती है आपकी उसको चेंज करना है तो चले स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आप पावर पॉइंट की फाइल को ओपन करेंगे फाइल ओपन करने के बाद आप फाइल में चले जाएंगे और उसके बाद ऑप्शन्स में यहाँ पर आपके पास लैंग्विच और यहाँ अगर आप देखें तो इस टाइम इंग्लिश और अरभिक दो लैंग्विच हैं तो इसी तरह यहाँ आपके पास आप्शन आ रही है इंस्ट्रॉल एडिशनल डिस्प्ले लैंग्विच तो आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप अपनी मर्जी की जो की आप लैंग्विच एड करना चाहते हैं लाइक मैं उर्दू एड करता हूं तो इंस्ट्रॉल जैसे ही आप इंस्ट्रॉल करेंगे तो आपके पास यह एक पेज ओपन हो जाएगा ब्राउजर पर यहाँ से आप इसको डाउलोड कर लेंगे स्टार्ट करेंगे हम लोग इसको ओपन करेंगे और यह यस अब यह टाइम लेगा थोड़ा सा जैसे ही यह complete होगा तो आपको यहाँ पे Arabic के साथ ही नीचे उर्दू शो होजेगा इससे आगे क्या करना है तो अभी मैं वीडियो को पास करूँगा जैसे ही यह complete इंस्टाल हो जाता है तो then हम इससे आगे चलेंगे जी तो जो हमें download की थी एक file वो completely install हो चुकी है अब मैं इसको close करता हूँ और अब अगर मैं पावर पाइंट दुबारा उपन करूँ उसके बाद file में जाओ options और last पे language तो अब देखें आपके पास यहां पे उर्दू शो हो रही है अब हम क्या करेंगे इसको प्लिक करेंगे और यहां पर option आ रही है move आपकी इसको हम top पे ले जाएंगे तो ok करूँगा मैं इसको close करूँगा और अब अगर मैं power point open करूँ तो यह देखें यह totally उर्दू में आ गया है पहली slide शामित करने के लिए क्लिक करें इसी तरह आप जो भी language कि यहां पे add करना चाहें आप add कर सकते हैं तो उसके शुरूप आपका जो display language है वो change हो जाएगी उम्यद करता हूँ आपको tutorial पसंद आया होगा आपने अगर channel subscribe अभी तक नहीं किया तो channel को subscribe करें ताके इस तरह की मदीद वीडियो आप देख सकें मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए अलाहाफेश झालाहाफेश